तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abhishek kumar Verma और मिलता हूं इस वीडियो पर। तो इस वीडियो का टॉपिक्स है कि मैं आपको बताऊंगा कि सेवन सेवन फाइव मोटर का, ये मेरे हाथ में सेवन सेवन फाइव मोटर है और इसका प्राइस कितना है, इसकी rpm कितनी है और किस का, किस किस कामों में ये आ सकती है, कितना टॉर्क देती है और इस चिन्ह का मतलब क्या है, इस फैन का मतलब क्या है, इस पर किस माप का नट लगेगा, इस सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। लास्ट तक बने रहें इस वीडियो पर। दोस्तों, इसका प्राइस है वन सिक्सटी रुपीज़। मैंने वन सिक्सटी रुपीज़ में से परचेस किया है। आपको वन फोर्टी से वन सिक्सटी रुपये के आसपास मिल जाएगी। तो इसके कोयल की बाइंडिंग आप देख सकते हैं, ये ना तो ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा मोटी है, इसलिए इसका rpm ना तो ज़्यादा कम है ना तो ज़्यादा अधिक है। इसका rpm मैं बता दूं कि सात हज़ार है। अब सात हज़ार rpm का आपको मतलब rpm का मतलब आपको समझ में नहीं आया तो rpm का मतलब होता है राउंड पर मिनट। एक मिनट में मोटर जितना राउंड घूमती है उसे rpm कहते हैं। तो ये मोटर एक मिनट में सात हज़ार बार घूमती है, जो कि कम नहीं है और बहुत सारे कामों में आपको यूज आ सकती है। तो इस मोटर का ये लाल रंग का चिन्ह ये बताता है कि ये मोटर का पॉजिटिव साइड है, यानी बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल इस पर और नेगेटिव टर्मिनल इस पर। एक कैमरा थोड़ा धुंधला आ रहा है। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल इस पर और नेगेटिव इस पर, ये संकेत देता है। तो अब बता दूं कि ये वाला नट, इसके लिए मैं बहुत ही हैरान हुआ, लास्ट में ये नट मुझे मिला। तो ये आप, आपको हैरानी ना हो, मैं आपका दर्द समझता हूँ। जिस प्रकार मैंने दर्द झेला है वो, वो दर्द आपको नहीं होने दूँगा, क्योंकि इसका नट, इसका स्क्रू आपको गैरेज में मिल जाएगा आसानी से। किसी भी मोटरसाइकिल गैरेज में जाएं और सिक्स नंबर का नट मांगें, सिक्स नंबर का नट मांगे या मोटर दिखा दें तो वो आपको अपने से निकाल के ये दे देगा बड़ी आसानी से, जो कि पाँच रुपये में दो पीस आते हैं। और इसका शाफ्ट बहुत ही मोटा है साइज से। इसका, इसके शाफ्ट के फ़ैन इधर नहीं मिलते हैं, अक्सर नहीं मिलते हैं। इस पर मैंने कलम की बॉडी की टुकड़े लगाए हैं, ठीक है। और ये बहुत ही यूज़फुल है, ये आपको फ़ैन बनाने में, और फ़ैन बनाने के लिए ये मोटर अक्सर नहीं आते हैं क्योंकि फ़ैन में इतना हाई टॉर्क की ज़रूरत नहीं होती है, जबकि ये मोटर बहुत ज़्यादा टॉर्क देता है। और फ़ैन बनाने में, हाई प्रेशर मोटर बनाने में, कटिंग मशीन बनाने में, ग्राइंडिंग मशीन बनाने में और ड्रिल मशीन बनाने में यूज़ करा जाता है इस मोटर का।
तो इसके काफ़ी सारे यूज़ हैं और इससे आप साइकिल चलाना चाहे तो दो तीन मोटर मिला के ये आपकी साइकिल को चला सकती है, इतना मैं गारंटी देता हूँ। तो चलिए तो और ये जो ये फ़ैन लगा हुआ है भीतर में, ये कूलिंग फ़ैन है और ये सेवन सेवन फाइव मोटर की पहचान भी है। ये फ़ैन अगर लगा हो तो उससे पता चलता है कि सेवन सेवन फाइव मोटर है और सेवन सेवन फाइव मोटर में इस प्रकार के चार होल होते हैं, चार होल। नहीं तो एक फाइव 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 मोटर अभी आता है जिसे सेवन सेवन फाइव मोटर बोल के आपको दे दिया जाता है, वो बहुत ही गलत है। मैं दिखाता हूँ कि फाइव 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 मोटर किस प्रकार का होता है। तो ये देखिए, ये है फाइव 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 मोटर और ये देखिए इस पर दो ही होल होते हैं, एक होल यहाँ, एक होल यहाँ। फ़िलहाल मैंने इसका पंखा बना दिया है, इसलिए आपको साफ रूप से नहीं दिख रहा है। और इसमें आर आर्मेचर बहुत ही कम होता है, जो कि अधिकतर फ़ैन बनाने में यूज़ किया जाता है, इसीलिए इस इस मोटर का इसमें आर्मेचर बहुत ही कम होता है, जो दिखता नहीं है सामने से। और इसके कोयल की वाइंडिंग की जो वायर है बहुत पतली यूज़ की गई है। इस मोटर का साइज़ और इस मोटर का साइज़ देखिए, काफ़ी डिफरेंस है इसमें। इस मोटर की लंबाई भी अधिक है, उस मोटर की लंबाई कम है। ये चौड़ाई में भी अधिक है, चौड़ाई में भी कम है। इसके शाफ्ट की मोटाई उसके शाफ्ट की मोटाई से दोगुनी है। ये देखिए, इसे कहते हैं शाफ्ट। और हाँ, ये नॉन बियरिंग मोटर है, इसमें बियरिंग नहीं लगा हुआ है, इसमें बुश है, देख सकते हैं आप। बियरिंग वाली मोटर थोड़ी महँगी आती है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। आशा करता हूँ कि आपको काफ़ी प्रकार की जानकारी मिल गई होगी। और हाँ, इसे मैंने चलाना भूल गया, अभी चला के दिखा देता हूँ इसे। दोस्तों, मेरे पास ये बारह वोल्ट आठ एम्पियर की बैटरी है, जो कि मुझे आठ सौ रुपये में मिली है। और ये ये यू पी एस की बैटरी है, तो इससे हम मोटर को चलाएंगे और देखेंगे कि इसका साउंड कैसा है। और फ़िलहाल मैं इसके टॉर्क की जानकारी आपको नहीं दे सकता हूँ, लेकिन आपको पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा टॉर्क देता है। इतना हाई टॉर्क देता है कि इसका अंदाज़ा मैंने मैंने भी नहीं लगा सका था। हाँ, और इसके शाफ्ट को आप अपने हाथों से पकड़ के रोक नहीं सकते, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। अगर इसके शाफ्ट को आप हाथों से पकड़ के रोक लिए, नंगे हाथों से, तो मैं यूट्यूब में वीडियो बनाना छोड़ दूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलता हूँ और अगली वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी जानकारी दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।